आज की इस वीडियो में हम BA program English discipline semester four का एग्जामिनेशन पैटर्न डिस्कस करेंगे। सब्जेक्ट का नाम है Literary Crosscurrent Selection from Living Literature and antho an Anthology of Prose and Poetry. इस सब्जेक्ट के अंदर टोटल तीन यूनिट्स आप लोगों की हैं। यूनिट वन में टोटल आठ पोएम्स हैं अलग अलग पोएट की। यूनिट टू स्टोरी है और यूनिट थ्री में एक नॉवल है। तो टोटल तीन यूनिट हैं आप लोगों की इस सब्जेक्ट के अंदर। हम देखते हैं इसका एग्जामिनेशन पैटर्न कैसा रहता है और फिर देखेंगे कि यूनिट वाइज वेटेज क्या है, किस यूनिट में से कितना पोर्शन बन रहा है क्वेश्चन पेपर का। तो क्वेश्चन पेपर 75 मार्क्स का आएगा, पार्ट ए और पार्ट बी दो पार्ट होंगे। पार्ट ए में भी आपको ये तीन क्वेश्चन करने होंगे पाँच में से और पार्ट बी में भी तीन क्वेश्चन करने होंगे पाँच पाँच में से। पार्ट ए का एक क्वेश्चन दस नंबर का है तो पार्ट ए आपका तीस मार्क्स का हो गया। पार्ट बी का एक क्वेश्चन पंद्रह नंबर का है तो पार्ट बी आपका फोर्टी फाइव मार्क्स का हो गया। तो it means thirty plus forty five seventy five marks का आपका पेपर हो गया। तो पार्ट ए की अगर बात करते हैं तो पहला क्वेश्चन हमारे पास ये है, there she weaves by night and day a magic web with colours gay, she has heard a whisper say a curse in a curse is on her if she stay to look down to Camelot. इसके बाद यहाँ पे बताया जा रहा है कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के अंदर कुछ फ्रेज लिए गए हैं कुछ पोएम के, उसके बाद उसके दो पार्ट्स हैं पाँच पाँच मार्क्स के। पहला ये है, what activities that does Lady of Shalott observe about Camelot और how is Camelot different from Shalott. ठीक है, तो ये पोएम में से क्वेश्चन आया है यूनिट वन में से। क्वेश्चन नंबर टू है, comment on the recurring image of hands and feet in T S Eliot's Preludes. Again ये भी दस मार्क्स का क्वेश्चन है, पोएम में से आया है। उसके बाद है, what are the advantages and disadvantages that Mary has as a woman of mixed mixed lineage in the story the Hunt. उसके बाद है, write a note on Bertha Mason in Jane Eyre. उसके बाद है फिफ्थ क्वेश्चन हमारे पास, describe Jane Eyre's life at Lowood School. उसके बाद पार्ट बी शुरू होता है जिसमें अगेन तीन क्वेश्चन आपको करने हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स यानी कि पार्ट बी का फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, what do we learn about the Duke and the Duchess in the Robert Browning's My Last Duchess. उसके बाद है comment on the idea of human suffering and tragedy as conveyed in W H Auden's poem. इसके बाद है discuss the use of the metaphor of a gun in Emily in Emily Dickinson's My Life Had Stood a Loaded Gun. Ninth question है, Mary subverts gender hierarchy in Mahasweta Devi the Hunt, do you agree? And last question आप लोगों के लिए है, Discuss the use of Gothic elements in Charlotte Bronte's Jane Eyre. तो ये दस क्वेश्चंस हैं टोटल, पाँच पाँच हर एक सेक्शन में और हर एक सेक्शन से तीन तीन क्वेश्चंस आप लोगों को करने हैं। बस पर एक बार फिर से वापसी आ गए हैं। यूनिट वन में एज I said और as you can see also कि टोटल आठ पोएट्री हैं, ठीक है। इन आठ में से आप लोगों की पाँच पोएट्री के ऊपर क्वेश्चंस आए हुए हैं। पाँच पोएट्री के ऊपर क्वेश्चंस इन आठ में से आए हुए हैं। तो आपको सबसे पहली चीज़ क्या करनी है जी, सबसे पहली चीज़ आपको इजी टास्क करना है। इजी टास्क का मतलब ये है यूनिट टू और यूनिट थ्री कम्प्लीटली कर लीजिएगा आप लोग, क्योंकि यूनिट टू में आपकी जो स्टोरी हो गई या फिर यूनिट थ्री में जो नॉवल हो गया, इन दोनों को मिलाकर पाँच क्वेश्चंस बने हुए हैं। दो क्वेश्चंस आपके स्टोरी वाली यूनिट में से आए हैं, एक दस मार्क्स वाला, एक पंद्रह मार्क्स वाला। तीन क्वेश्चन आपके नॉवल वाली यूनिट में से आए हुए हैं, दो दस मार्क्स वाला, एक पंद्रह मार्क्स वाला। तो पहले तो आप ये इजी टास्क करिएगा, स्टोरी और नॉवल को ठीक से समझ लीजिएगा। उसके बाद बारी आती है हमारी आप लोगों की पोएम्स के ऊपर। टोटल आठ पोएम्स हैं, कम से कम छः पोएम्स आप लोग कर लोगे इसमें से तो प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी, क्योंकि उसमें से कम से कम तीन से चार पोएम तो पेपर में आ ही जाएगी। तो प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी आप लोगों की कि पेपर आप पूरा फुल अटेम्प्ट करके आ सकते हो। बाकी एक फैक्ट ये भी है आपको समझना है, स्टोरी वाला अगर आप करते हो तो दो क्वेश्चन तो ऐसे ही होगा आपके, एक शॉर्ट नोट वाला, एक लॉन्ग आंसर टाइप वाला। नोवेल आप करते हो तो अगेन दो क्वेश्चन नोवेल में से शॉर्ट नोट के आ रहे हैं, तो इसमें से दो क्वेश्चन आप कर रहे हो, इसमें से एक क्वेश्चन कर रहे हो, तो शॉर्ट नोट वाले तीन क्वेश्चन तो होगा जो करने हैं आपको एक्चुअल में। इसमें से एक क्वेश्चन लॉन्ग में आ रहा है, इसमें से भी एक में आ रहा है, दो क्वेश्चन इसमें भी होगा, बचा एक क्वेश्चन वो इसमें से आएगा, यानी कि इसमें से आएँगे तो वैसे पाँच क्वेश्चन, बट जो बचा हुआ क्वेश्चन है तो हम आपको बता रहे हैं कि जिस तरह से क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है एज़ पर your syllabus और as per your exam pattern, तो उसके अकॉर्डिंग मैंने आपको ये चीज़ें समझाई हैं। बाकी अगर आपको पोएट्री में ज़्यादा इंटरेस्ट है तो भी मैं आपको थोड़ा सा गाइड कर देता हूँ। पोएट्री में ज़्यादा इंटरेस्ट है तो आप शुरू, आप कम से कम इनमें से छः पोएम ज़रूर से करके जाइए। सबसे पहले छः पोएम आप कंप्लीट कर लीजिए और एमिली डिकिंसन की दोनों पोएम कर लीजिएगा, दोनों में से एक ना एक तो ज़रूर आएगी क्योंकि इनकी दो पोएम हैं, ठीक है। तो बाकी इस तरह से आप लोगों को करना है, छः पोएम कर लीजिएगा जिसमें से ये दोनों ज़रूर कर लीजिएगा। बाकी उसके बाद चार पोएम आपको डिसाइड करनी है कौन सी करनी है। जो क्वेश्चन पेपर मैंने डिस्कस किया है दोस्तों, उसमें कौन कौन सी पोएम आई है वो देख लीजिए, वो भी इंपॉर्टेंट है। उसमें आपकी माई लास्ट डचेस आई है, ठीक है, लेडी ऑफ शैलेट आई है, माई लाइफ हैड स्टूड आई है, और ये डब्ल्यू एच ऑडन की पोएम आई है। इसके अलावा टी एस एलियट की पोएम आई है। तो ये पांच पोएम जो हैं ये इंपॉर्टेंट है, ये आप ज़रूर से करके जाइएगा, ठीक है। बाकी आपके सिलेबस के अंदर ये पोएम नहीं आई, सिलेबस नहीं, सॉरी क्वेश्चन पेपर के अंदर जो हमने डिस्कस करा ये पोएम नहीं आई, और ये भी नहीं आई, और the moon and the yew tree ये भी नहीं आई। तो ये दोस्तों एग्जामिनेशन पैटर्न था दोस्तों English डिसिप्लिन सब्जेक्ट का BA program semester 4 का। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी हो, तो वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thank.